Hello guys, how are you? Welcome back to my YouTube channel. Today I am going to start exercise 2.2, question number 4. So let's start, question 4 is shade. 1 by 2 of the circles in box A, 2 by 3 of the triangles in box B and 3 by 5 of the squares in box C. Students, आपको यहाँ 3 boxes given है, A, B and C, ठीक है? यह हमारा A box है, यह B है and यह C है. तो आपको इन boxes में shade करने है, ठीक है? देखो, first में क्या given है हमें? 1 by 2 of the circles in box A, यानि A box में जितने circles हैं, ठीक है? उनका 1 by 2 part shade करना है. तो सबसे पहले तो टोटल देखो, टोटल circle कितने हैं यहाँ पे? 12, कितने हैं? 12, तो 12 का हम 1 by 2 part, जो है, वो shade करेंगे. तो सबसे पहले तो 12 का 1 by 2 part, जो है, find out करेंगे, 2, 6 जा, 12. तो कितना आगे हमरे पास 6, ठीक है? क्योंकि यहाँ देखो, इन्होंने बुले न, 1 by 2 of the circles in box A, यानि A में जितने circle हैं, A box में, उसका 1 by 2 part, जो है, वो shade करना है. ठीक है, तो सबसे पहले हम 12 circles का 1 by 2 निकालेंगे, ठीक है, 12 का half कितना होगा, 6, ठीक है, तो 6 circles पे हमने shade करना है, तो 6 पे हम shade कर देंगे, 1, 2, 3, 4, 5, and 6, ठीक है? तो यह 6 circle पे हमने shade कर दी, अब चलते हैं, B की तरफ, ठीक है? अब देखो, second में हमें क्या given है, 2 by 3 of triangles in box B, यानि box B में जितने triangles हैं, उसका 2 by 3 part, जो है, वो shade करना है, total 9, तो 9 का 2 by 3, अगर हम find out करेंगे, तो प्लाएगा, 3, 3 जा 9, and 3, 2 जा 6, 6, ठीक है, total triangle हमारे पास 9 है, और 9 का अगर 2 by 3, हम find out करते हैं, तो हमारे पास आता है, 6, it means 6 triangle पे जो है, हमने shade करना है, तो 6 पे कर देंगे, 1, 2, 3, 4, 5 and 6, and last C box पे जलते हैं, देखो, 3 by 5 of the squares in box C, यानि C में जितने squares हमें given है, उसका 3 by 5 part, shade करना है, तो total जो है, squares कितने हैं यहां पे, 15, तो 15 का 3 by 5 देखो, 3 by 5 find out करेंगे, 5, 3 जा 15, and 3 जा 9, तो कितने squares पे shade करेंगे, 9 पे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9, ठीक है, उन्होंने बुला था ना कि जितने squares given हैं, उसका 3 by 5 part, तो यहां 15 squares given है, 15 का 3 by 5, 9 उठीक है, तो हमने 9, जो है, squares पे shade करेंगे, तो यह question 4 था, 2.2 का, जो मैंने आपको इस वीडियो में clear किया है, I hope आपको अच्छे से clear हो गया होगा, so thank you.